जय हिंद प्यारे दोस्तों, स्वागत है आप लोग का एक और नई वीडियो में। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं JSSC new requirement notification के बारे में। तो दोस्तों झारखंड स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से असिस्टेंट के लिए न्यू रिक्वायरमेंट का ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। तो आइए दोस्तों देखते हैं नोटिफिकेशन में क्या क्या देखने को मिल सकता है। दोस्तों इस नोटिफिकेशन को आप झारखंड एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। उस वेबसाइट का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इसके बाद दोस्तों इस पेज को स्क्रॉल करेंगे आप दोस्तों यहाँ पे वैकेंसीज के बारे में आपको डिटेल देखने को मिल जाएगी। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको पोस्ट नेम देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों आपको देखने को मिलेगा assistant branch officer, junior secretariat assistant, block supply officer, planning assistant के लिए यहाँ पे वैकेंसीज निकाली गई है। इसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं टोटल वैकेंसीज की। तो यहाँ पे दोस्तों आपको 2017 टोटल वैकेंसीज आपको देखने को मिल जाएगी। इसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं अप्लाई डेट की। तो यहाँ पे दोस्तों आप 20 जून 2023 से लेकर 19 जुलाई 2023 के बीच में इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों हम एलिजिबिलिटी एंड क्राइटेरिया की बात करें तो यहाँ पे दोस्तों आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए, तभी दोस्तों आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद हम सैलरी की बात करें तो बेसिक पे यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको ऑफिशियल वेबसाइट देखने को मिल जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको पोस्ट वाइज यहाँ पे वैकेंसी देखने को मिल जाएगा। तो हम बात करते हैं दोस्तों असिस्टेंट ब्रांच ऑफिसर का, तो यहाँ पे आठ सौ तिरसठ वैकेंसी। इसके बाद हम बात करते हैं जूनियर सेक्रेटरिएट असिस्टेंट के लिए तो तीन सौ पैंतीस वैकेंसी। इसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं ब्लॉक सप्लाई ऑफिसर का, तो दो सौ बावन वैकेंसी। प्लानिंग असिस्टेंट का यहाँ पे पाँच वैकेंसी आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद लेबर इन्फोर्समेंट ऑफिसर की हम बात करें तो यहाँ पे दोस्तों आपको एक सौ बयासी वैकेंसीज देखने को मिल जाएगा। इसके बाद ब्लॉक वेलफेयर ऑफिसर की हम बात करें तो एक सौ पंचानवे सीट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं यहाँ पे सर्कल इंस्पेक्टर क्यूम कनगो का, तो यहाँ पे एक सौ पचासी सीट आपको देखने को मिल जाएगा। अगर हम टोटल सीट की बात करें तो दो हज़ार सत्रह सीट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो इसके बाद यहाँ पे एप्लीकेशन फीस आपको देखने को मिल जाएगा। तो हम बात करते हैं जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, बीसी और ईबीसी के लिए तो सौ रुपये यहाँ पे फीस आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद हम बात करते हैं एससी एसटी के लिए तो यहाँ पे पचास रुपये फीस आपको देने पड़ेंगे अगर आप झारखंड स्टेट से हैं तो। अगर आप अदर स्टेट से दोस्तों फॉर्म अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों आपको सौ रुपये चार्ज देना पड़ेगा। इसके बाद यहाँ पे एज लिमिट आपको देखने को मिल जाएगा। तो हम बात करते हैं जनरल कैटेगरी के लिए तो इक्कीस से पैंतीस ईयर, इसके बाद बीसी और ईबीसी के मेल की बात करें तो इक्कीस से सैंतीस ईयर, इसके बाद जनरल बीसी ईबीसी फीमेल की बात करें तो इक्कीस से अड़तीस ईयर तक। इसके बाद हम बात करते हैं एससी एसटी मेल फीमेल की तो इक्कीस से छियालीस ईयर तक यहाँ पे आपको एज लिमिट देखने को मिल जाएगा। इसके बाद एज लिमिट में छूट भी आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि झारखंड से बिलोंग करते हैं एससी एसटी का पाँच साल और ओबीसी के लिए तीन साल छूट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद नीचे यहाँ पे आपको एग्जाम पैटर्न देखने को मिल जाएगा। तो आइए दोस्तों देखते हैं किस तरह का एग्जाम पैटर्न यहाँ पे दिया गया है। तो हम बात करते हैं प्रीलिम्स का यहाँ पे एग्जामिनेशन की। तो जनरल साइंस बीस क्वेश्चन साठ मार्क्स, इसके बाद जनरल स्टडीज तीस क्वेश्चन नब्बे मार्क्स, इसके बाद रीजनिंग एंड मेंटल एबिलिटी बीस क्वेश्चन साठ मार्क्स। इसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं यहाँ पे क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड मैथ की, तो बीस क्वेश्चन साठ मार्क्स। इसके बाद जनरल नॉलेज की बात करें तो तीस क्वेश्चन नब्बे मार्क्स यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। अगर हम टोटल क्वेश्चन की बात करें प्री के लिए तो एक सौ बीस क्वेश्चन रहेंगे और टोटल मार्क्स यहाँ पे तीन सौ साठ आपको देखने को मिल जाएगा। अगर हम टोटल टाइमिंग की बात करें तो दो घंटा यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद अब यहाँ पे मेन्स आपको देखने को मिल जाएगा प्री के बाद।
तो मेंस का क्वेश्चन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि आपका तीन पेपर होगा। पेपर फर्स्ट यहाँ पे लैंग्वेज होगा, पेपर सेकंड यहाँ पे आपका रीजनल एंड ट्रिबल लैंग्वेज होगा, इसके बाद पेपर थर्ड यहाँ पे जनरल नॉलेज आपका देखने को मिल जाएगा। इसके बाद हम पेपर फर्स्ट की बात करें तो 120 क्वेश्चन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, 360 मार्क्स यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा पेपर फर्स्ट के लिए। बाद इसके बाद पेपर सेकंड की हम बात करें तो 100 क्वेश्चन रहेंगे, 300 मार्क्स यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद पेपर थर्ड की हम बात करें तो 150 क्वेश्चन रहेगा, 450 मार्क्स यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। और तीनों के लिए टाइमिंग दोस्तों आपको 2 घंटा यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन यहाँ पे आपको 370 यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे टोटल जो मैक्सिमम मार्क्स है वो 1100 आपको यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको मेंस का जो पेपर है वो दोस्तों डिटेल में यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, किस तरह आपका पेपर आने वाले हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको डिटेल में पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड और पेपर थर्ड का यहाँ पे डिटेल में सिलेबस देखने को मिल जाएगा। तो इसको दोस्तों आप नोटिफिकेशन में अच्छे से रीड कर लीजिएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको बेसिक सैलरी यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो हम बात करते हैं दोस्तों असिस्टेंट ब्रांच ऑफिसर का, तो यहाँ पे चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद जूनियर सेक्रेटरिएट असिस्टेंट की बात करें तो उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद हम बात करते हैं ब्लॉक सप्लाई ऑफिसर का, तो यहाँ पे पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद हम बात करते हैं प्लानिंग असिस्टेंट का, तो यहाँ पे उनतीस हज़ार दो सौ रुपये से लेकर बानवे हज़ार तीन सौ रुपये यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मैंने नोटिफिकेशन को अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया है। अगर आपका कोई डाउट रहता है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि दोस्तों वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।